नमस्कार गुजराद माध्यमिक अने उच्चतर माध्यमिक सिक्षन बोर्ड गांधी नगर अने गुजराद सरकार अंतरगत नीट प्रसिक्षन ना तालिम वर्गमा विद्यार्थि मित्रो उधिलिद्धारे आपने केमेश्ट्री विशेमा विद्युत रशायन ना एककम्मा आपने मारी साथे जोड़ू छो विद्यार्थि मित्रो आपने गत एपिसोर मा विद्युत रशायन विशे केटलिक माहिती में आपनी साथे चर्चा माल लिदी हती हवे विद्यु द्विभाजन जे मारे तमने तेनी समझापवानी हती तो आपने सरुआत करी हती के सोडियू क्लोराइड ना पिगली द्रावन विद्यु द्विभाजन निश्क्रियु धुरू लईने करी है तो सू मले नीपजो सांध्र NACL नूद्रावण लईए तो विध्यार्थ मेत्रों कई नीपजो मले तो एज NACL नूद्रावण जो मंद लेवा मावे मंद क्यार बने के द्रावेनी मातरा द्राव jurisdiction मा जे द्रावर करें द्रावेनी जे उगारें चे तेनी मातरा कूबोची हो त्यारे द्रावण मंद बने त्यारे एविस्चिदी मा निश्क्रिय द्रिवो ग्रेफाइट डूबाडी ने आपने जारते ने विद्ध्युद्रिवाजन करिये तो निपज कई माले विद्ध्याटी मित्रों में खूब इंट्रेस्टिंग वाद तमार साथे चर्चामा लिद्याती कि जरे सांद्र द्रावण हता अपना द्रावण मा विद्ध्युद्रिवाज ने जल्लिय द्रावण मा धनायन सोडियम ने रुणायन क्लोराइड नू पूर्तु प्रमाण हत ग्रेफाइड ना द्रोवचे जेवी विद्ध्युद्र पसार करियातीं त्यारे के थोड़ बढ़नी प्रक्रिया में तमने समझाय कि सोडियम ना बदले पाणी माना धनायन एच नू रिडक्षन जड़पती थासे फरी प्रश्ण कि सामाटी एच धनायनू रिडक्षन ए धनायन सोडियम ना रिडक्षन पोटेंशल ना मुल्या रून मा माइनस 2.71 वाल्ट खूब होचु छे जेनू रिडक्षन पोटेंशल हायर तेनो धनायन एजिली डिडक्षन पामे प्रबल ताती रिडक्षन पामे अपने आ रिडक्षन पामे तो अपने तेनी पेदास तेनी उत्पादन एलेकि तेनी नीपज हाइड्रोक्सिलायन द्रावन मा कैथोर पासे पड़े रहे शे आ हैड्रोक्सिलायन अने सोडियमायन बनने विद्युद्विपाज्यों ना जोड़ा अनती तेना नोच बनसे बेज बनसे द्रावन नूपी एज ग्रेटर दन से बनता यह आपने समझया स्विकारी लिदू लेट एस सी वट केन बी पॉसिबल अन द्रावन मा इद्युद्विपाज्यों ना जोड़ाइड आयानो छे रूणपारित आयानो छे जैसे एनोड पर उक्सिदेशन पाम्वा माटे पर में यह तम्नने सर्खाम नी आपे ती के रिदक्षन पाम्वा नी जोड़ाइड 1.36 वल्ट ते पाणी ना ओख्षन पोटेंशल हुआच चो घिवज़ ओटो एना ओख्ष़न पोटेंशल माइन plais माइनस 1.23 वल्ट तेनी सापक्ष्मा क्लोरिन यह यह जोड़ाइड आया चे जैनो अक्षरिम ठाशे एख्षे एक क्लोराइड आ नन्नो अक्षिद पोटें थाए पड़ में एमां तमने समझाए के ह्टू हो एज सवसर्जक बन्थी मजबूत बन्थी जोड़ायला अनुमाती दनायनों के रूनयनों जारे अनुमाती निटेद थाए बंद तूटे ना गटकायनों छूटा पड़े एक रियानी अंदर केटलीक उर्जा वपरे जती हो अक्सिडेशन पोटेंशल नुमुल्य ह2O गिवस O2 मोलेक्यूल तो आ प्रक्रियानों अक्सिडेशन पोटेंशल पेला क्लोराइड आनों अक्सिडेशन पोटेंशल जे माइनस 1.36 वल्ट हतू एनी सापेक्स मा पन गटी जाये चे अन्या ओवर वल्टेज नी सितिने कारण एच टोन नु त्याँ एनोल पर औक्सिडेशन न थता आपनने क्लोराइड ना ओक्सिडेशन थी क्लोरीन वा आ यू मलेक्यूल तो आ बात मारे तमारे साथे चर्चा मा त्यारे लेवी हत्ती अने एना कारह इने अहीया मे तमने शांद्र एने चिनादावर न विद्यु स पण हवे मन्द द्रावण होई क्लोराइड आयननु तो एनुमारे विद्यु द्रिबाजिन तमारी साथी जो सम्झावु होए तो मारे चार्चा करवी होई तयारे आपने ए जोईशु के द्रावण मन्द लिध्यलू छे तो द्रावण मा आयनी करंथी तेना घटरकायनो त परन्त मात्रा खोब ओछी छे तेना परिणा में विद्युत विभाजन ना विद्युत विभाजन कोश मा आपने जैर मन्द एने सीलू द्रावण लिए ने ग्रेफाइड ना ध्रुवो वच्चे विद्युत प्रभाब पसार करीशु तयारे विद्युत प्रभाब पसार करीशु तेरे आवती विद्युत केथोड ना प्रभाब रून दुरूप आवशे ł firearm से त्या रिडक्शन नी प्रक्रिया माटे आमें सोडेमायन हता त्यारे पाणी ओक्षिडेशन पाम्यू त्यारे रिडक्षन पाम्यू हतु अने H2Y निपज मली हती तो एनोड उपर हवे क्लोराइड आयनी मात्रा खुब ओची छे आपने आगल पाणीनो ओवर वल्टेज जानी उचे आपने के बई O2 पाणी माती O2 बनवानी जे प्रक्रियाच ओक्षिडेशन नी तेमा O2 नो ओर वल्टेज होगाने कारणे निपज मा पाणीनो ओक्षिडेशन सरवाने क्लोराइड आयननो ओक्षिडेशन थतुतु आपने निपज क्लोरीन मलती हती पण अत्यारे क्लोराइड आयनी मात्रा ओची शे तेना परिणा में क्लोराइड आयनने बदले ओक्सिडेशन पाणी नुठ शे औने आपने नीपज तरीके अहीं आथी एनोड पर थी ओक्सिजन वायुमार शे औने केथोड पर थी हाइड्रोजन वायुमार शे प्रक्रिया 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 प् विद्धित विभाजननों मुद्धो तमारे साथे अत्यार्जे चर्ची रहा छू एमां अमारे तमने थोड़ी विजी विगत पन आपती छें के धातु आयनो जेयो ना स्थान रिडक्षन पोटेंचिल 0.0 वर्ट आइड्रोजन आयन ना रिडक्षन पोटेंचिल ती नीचे आछे तेवो क्यारे तेवो ना क्षार नु जले द्राउन लेए तो केथोर पर क्यारे तेमना धातु आयनो नू रिडक्षन थसे निग तेनी जेग्या है पाणी माना दनाईन एच नू रिडक्षन थाई H2YU आपने निपज मले पन अभा कोई धातु आये ना क्षार मा अपना क्षार तरीके क्लोराईड ब्रोमाईड जो होए तो केथोड पर आपने निपज तरीके जो सांदर द्राण लेशे तो क्लोरिन वायू ब्रोमाईड नो क्षार लिदो तो एनोड उपर आपने ब्रोमाईड आयंनá ऑक्षिडेशन दी ब्रोमिन bahयो मले पने याद राखो आपना धातु ना धनायन ना नाइट्रेट के सलफेोट क्षार होए प्रस्चन फर इंति सामाटे ओक्सिडेशन नहीं पामें केम रुणायन नाथी तेओ इलेक्टोन गुमानी रुत्ति धरावता नाथी बदी वाद साची पन जेम रिडक्षन पामता आयनों मा जेम पोटेंशेल वदारे अने रिडक्षन पोटेंशेल नों मुले वदारे तेम ते धातु आयनी रिडक्षन पाम्बा निक्षमता प्रबलता भदारे तो तेवीज हरिफाई ओक्सिडेशन पाम्बा माते थाई विद्यासी मित्रों आपने आगर ना एपिसोड में तमार साथे चर्चाजी करते ने याद करो तो के स्टीमर ना तलिये लोखण ना स्टीमर ना तलिये अपने जहीं करने मेगनेसियम धातु ना बलोक सामाटे लगा डे हाता तो तेया आगर तमने में कही वातू के आयर नो उक्षिरेशन पोटेंशेल जेचे माइनस 0.44 वल्ट लोखण नो उक्षिरेशन पोटेंशेल जेचे हुँ माइनस नहीं कव मारे ओक्षेन पोटेंशल नहीं वाद करेंशे ते धन वेल्यू छे 0.44 वोल्ड पोजीटिव छे तो माइनस वेल्यू कोनी छे तो के एफ़ी आयन ना रिडक्षन पामानों पोटेंशल छे पण एफ़ी धातू परमानों नू ओक्षिडेशन था है तो ओक्षेन पोटेंशल नू मुले केरिलू थाशे 0.44 पण ये धन थाशे विद्याथे मित्रो आज ये मैं बात करी नहीं तो आयन ना ओक्षेन पोटेंशल निस आपेक्स मा जिंक नो ओक्षेन पोटेंशल आज परमानों ओक्षिडेशन पाम से अने तेनी साथे रहली अन्य धातू जना पोटेंशल नू ओक्षेन पोटेंशल जना ओक्षेन पोटेंशल ना मुलियो ओच्हा है त्ये जना ऌक्षेन पोटेंशल नू के अन्य पोटेंशल नू ओक्षईेशन विद्य दुपर थतू नती, तो अपना द्रावण मा सिलफेट आयाइं नाइट्रेट आयान होए, तेमना अक्सेशन पोटेंचल ना मुल्य पाणिना अक्सेशन पोटेंचल करता ओचा छे पाणिना अक्सेशन पोटेंचल ना मुल्य पाणिना अक्सेशन पोटेंचल एकली समझ वानू के पानी मा थी oxygen बाद O2 बनवानी प्रक्रिया नो oxygen potential जे 1.23 वल्ट छे ते मुल्य करता आ मुल्य जे oxygen potential नो ते ना करता सलफेड़ने नाइट्रोजन ना oxygen potential नो मुल्य ओच्चु होवा थी द्रावन मा जारे आवा जल्ले द्रावन मा सलफेड आयनों रूना अंतरीके अथ्वा तो नाइट्रेट आयन रूना अंतरीके तो एनोर नी प्रक्रिया पर अब बन्य आयनों आकर्शाय नों आकर्शाय ने त्या पोशिजिये जैसे तो खराज पर अक्सिडिएशन तो पाणी ना घटक ओन उत्त था पाणिना घटक में रहला ओक्साइड आयन में थी जिता से अनो ओक्साइड आयन ओटुमा रूपान तरिता से आवस्तु तु तमारे जोवानी शे तो विद्युद्राशानिक स्रेणी में तमारे सामे मुखेती एमा आ जे हाइड्रोजन जे दर्चाउजन में एनी नीचे ना कोईपण तत्वो नाक्सार जल्ये दर्वान मा होई तो तमन्या बदा एनी नीचे जेना रिडक्सन पोटेंचल ओचा चे तेम नाक्सार जो पाणिमा होई तो विद्युद्रिभाजन दर्म्यान एच्टु ओ नू रिडक्सन थाशे अन्या आपने निपज एच्टु ओ आयू मर से आ रिडक्सन नी प्रक्रिया में सा के थोड़ पर्था से क्यारे जो क्सार मा ये धातु आयनो छे तेमना रिडक्सन पोटेंचल रून होई तो एडले लिष्ट मा बद दाना धातु आयनो ना जो अक्षेन पोटेंचल तमारे सामे से बद दाना रून से जू आमनू कोई पन धातु आयनो होई तो याद राक्वानू के तेमनों के थोड़ पर रिडक्सन थाशे ने पाणी ना मान पाणी माजी एच्टु आयन चे तेम रून आयनों तरीके सलफेट अथ्वा नाइट्रेट होई त्यारे तेमना जलिय द्रावन मा विद्युधी भाजन मा एनोर पर सलफेट आयन के नाइट्रेट आयन ओक्षिडेशन पामता नथी मित्रो जलिय द्रावन नी वाच्चाले चे तेमनों ओक्षिडेशन थत्युधी पाणी नू थाशे पाणी मा जे ओक्षाइड आयन चे ते ओक्षिडेशन पाम से ओट्रु मा फेरवा चे औने एनोर नी नजीक एच धनायन मुक्त कर से एच धनायन मुक्त कर से एच धनायन जे एनोर पर मुक्त ते पाणीना ओक्षिडेशन बात एच धनायन पहला शलपेट आयन होई द्रावन मा के नाइट्रीट आयन होई अनी चाले जो जोड़ाए तो सू बनसे चलो मारो प्राश्ण से के एनोर पर H दनायन उत्पन न थे ये सल्फेट आयन साथे जोड़ा है तो एना थी कई सुत्र बनचे कई एसिड बनचे H2SO4 बनचे ताहिका माइनस टू चेले बे दनायन H जोड़ा हती ये सुत्र बने तो H2SO4 था एसिड बने ओल्राइट नाय्ट्रेड आयन साथे H दनायन जोड़ा हतो H2SO3 बनचे विद्यार्थी मित्रो एनोर पर दनायन H नू सांद्रण बदवा थी एनोर ना द्रावन नू पी एच द्रावन असिडिक बनवा थी लेस देन से बन थाए तो आएक में तमारे साथे चर्चा करी के पाणीनू ओक्षिडेशन क्या रहे थाए औने पाणीनू रिडक्षन क्या रहे थाए तो आजे विद्युद्राश्यानिक सेनीमा में धातु आयनू मुक्या जिमना पोटेंचल नेगेटिव चे यह मनों बेके त्रण लोग तमारी सामेज अने उन तमने प्रश्ण मूखू याद राखो हूँ यह जे लखुजू ने यह वाद धातु आयनू से कि जिमना रिडक्षन पोटेंचल सुन्ने करता ओचा से जिमके फेरस आयन जिंक आयन मेगनेश्यम आयन मान लोग के चलो में अल्यूमीने मायन पन लीदा अहिया तमारे सुजू आनू छे कि आज धातु आयनू छे तेमना नाइट्रेट क्षार होई के सल्फेट क्षार होई आप यह माती कोई पन होई सल्फेट के नाइट्रेट यह मेगनेश्यम चे MgSO4 के यह नो नाइट्रेट आए अल्यूमीने थी सल्फेट आविरीत बन छे AL2SO4 थ्राइस अने नाइट्रेट बन छे ALNO3 थ्राइस आज यो क्षार हसे तो आप बद्दा धातु आयनू जे छे तेमना रिड़क्शन पोटेंचिल E0 रिड़क्शन जे छे ते बदाज लेज जेन जीरो छे जीरो कोना माटे लख्यू रिड़क्शन पोटेंचिल जीरो मुल्य कोना माटे लख्यू तो के H धनायन ना रिड़क्शन माटेंचिल जे पानी माए H धनायन होए नू रिड़क्शन नीवाथाई तो ज्यारे ग्रावन माँ आध हातु आयनू हसे आइधर फेरस आयन जींक आयन मैगनेश्यम टू प्लस आयन पानी ना रिड़क्शन थी केथोड पर आपने एकर जी निपज माटे है H टू आयू प्रक्रिया लखे तो आप पानी माँ तो मोल मीन्स थी बे धनायन ह वरत्ता बे रूनायन ओ एच यह माना धनायन ह इलेक्टोन लईने रिड़क्शन पामेचे H2IU बना अचे निपज कही छोड़ से पाचर हाइड्रोक्सिलाएन एनोड पर आ नायट्रेड के सलफेट होए एक क्यारे ओक्शिडेशन पामवाना ना थी तो प्रक्रिया पानी ना ओक्शिडेशन नी जो थाए तो निपज तरीके एनोड उपर परपोटा रूपे ओक्शिडेशन वाई रिलीज थाशे मुग्त थाशे और आ प्रक्रिया थाशे तमने कई सकी सुव में कि आवा कोई पन क्शार होए जमाँ धातुआनो रिडक्शन पोटनेशन लेस देन जीरो होए तेवा धातुआन साथे सलफेट के नाइट्रेट क्शार जोड़ेला हो त्यारे बन्ने द्रूव उपर ये प्रक्रिया पामनार घटक छे ते पाणी छे माँटे आ पदार्थोना जल्लिये सांद्र द्रावन ना विद्धिद्विबाजन वास्तम्मा पाणी नुव विद्धिद्विबाजन चे आ वस्तु तमने मारे समझाविया थी विद्यासी मित्रो आपने आमे जनरल कोमन वाद तमारे साथे चर्चा मले थी हवे तमने कोईपन वस्तु कोईपन द्रव्यले ने ये विद्युद्य बाजन मारे विद्युद्य बाजन मारे तमने प्रस्ण मुखो होतो तमे ते समझी सक्षू आ सामाटे जरूरी हतू काई गे तमने मारे मात्र विविद्धी दुबाजन अन्ने द्रुवबर नी प्रक्रिया कही तशे एटलुच शिख्वाडवानों कोई हेतु नथी पन फेरालेना नियम ना आधारे राशाणिक गनत्रियो आवे छे ए गनत्रियो पन तमारे शिख्वानी छे अने ए गनत्रियो शिख्वा माटे आपनने आ फेरालेना नियम मों खुब उप्योगी बने छे और तेरों तमने विशे ने विशे अंतर करीने ए गनत्रियो पर अत्यारे नहीं ले जो उन ले जे इस और तेर आपने सु सिख्या रहा चे विद्धिद्वी बाजन एमा आपने सु सिख्या के जे धातु आयनों ना रिडक्शन पोटेंचल रून छे औने तेना सलफेट के नाइट्रेड शार तरीके ते चांद्र द्रावन लिदेलू होए तेरे विद्धिद्वी बाजन मा बन्य द्रूव पर कैथोर पर पाणी नू रिडक्शन था से एनोर पर पाणी नू ओक्षिडेशन था से बन्य द्रूव पर पाणी प्रक्रिया पामा छे माटे कई सके के अवा द्रभ्यों ना विद्युत विभाजन वास्तों मा पाणी विद्युत विद्युत विभाजन छे देट इस क्लियर टु यू, इसेट ओके हवे सेज आगर चालिये आपने जुई गया के विद्युत विभाजन नू सांधरन बदलाय तो पर निपज बदलाये शे, तो पर कालके में तमने एनेसेल नू विगली द्रावण आपिऊ, जमाँ पानी ना होई, फ्यूज रवस्ता आती, तो के तो पर सोडियुम दातू, एनोल पर क्लोरिंग सांधर द्रावण लिदू, जल्य द्रावण एनेसेलो, सांधर द्रावण, के थोड़ पर एने धनायन ने बदले पानी ना रिड़क्षन ती, ह्टू आयू निपज मरी, पिलो ओए चायन द्रावण मा के थोड़ पासे जे पड़े रहलो, ते एने धनायन साथे एने ओज आलकली बनियो, यह नहीं समझ लिदी, पी एज ग्रेटर द्रावण थाई, यह पन जानियो, एनोड पर ऑक्षिजन नू ओवर वल्टेज वाड़ो गून होवाने कारणे, पानी नू अक्षिड़ेशन न थाता, एनोड पर क्लोरीन नू अक्षिड़ेशन थायो, और क्लोर अक्षिड़ेशन पामी ने क्लोरीन मा फेरवाया, जो भी उप्टेंज था प्रोड़क्ट, क्लोरीन गेस अनोड अनोड, अवे एज एने सेला संदर्भ में मन्द द्रावण ले ने बताया, कि मन्द द्रावण मा बनने द्रुव पर पानी प्रक्रिया पामी, यह नू जेना गटक आयनों नी मात्रान प्रमान खूब उच्छी होए परीना में, तेहां अगर जरे कैथर पर विद्ध्यूत आवाचे के ते वखत पानी नूज रिलक्षन था से कांके एने धन्नाय नू तो थावा नूज नजी पोटेंचिल रिलक्षन पोटेंचिल उच्छी च on aone. Hence, the water molecules of the aqueous solution is getting oxidized and we get product oxygen gas. So, this way on both the electrodes, the reaction carried out only reduction of water on cathode and oxidation of water on anode. This way, we can say that the electrolysis of diluted sodium chloride solution using graphite electrodes इत दो इलेक्टोलिसिस ओफ बोर्टर ओनली अएक वात आपने चर्चामली थी तमने आवा सब्दो कानु पर पड़ से तो तमने वधु भिज्णयान प्रत्तिन ने एक रस केड़ा हुशे हवे मुद्धो समझीलो तमे में द्रावणी सांद्रता बदली निपज बदले गई अवे हुँ विद्ध्रु बदला है लेके विद्ध्रु प्रकृती पर पन विद्ध्री बद्य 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 जन्मा निपजो नो आधार रहे लो चे रहे हैं। We will see that, how the electrodes are the main factor in electrolysis. How they are participating during the reaction. Grafite विद्ध्रु यह नाम आपए जो कि निष्क्रिय विद्ध्रु तो Grafite नि तया प्रकृती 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 पामचेदी। But Sakriya द्रु होय तो तो प्रकृत्रा था है। For example, अगार को पर सल्फेट नू द्रावण तमार सामें लाइस। विद्यूत विभाजन कोस मा अत्यार में ग्रेफाइड ना निस्क्रिय द्रुवो लिदाचे द्रावन आपनों कॉपर सल्फेड है C-U-S-O-4 जेवो विद्यूत विभाजन सुत्र लखेले तमां मां आइड मां क्लियर था है के एना आयानी करंथी द्रावन मां कॉपर आयनी साथे सल्फेड आयन मूगत थावाना चे और जलिय ले तो ए द्रावन जलिय द्रावन मां आयनों मूगत आशे हवे आपनी पास ये बेग घटको चे धनायनों कॉपर आयन चे पन तमने बहुआर में ये चर्चा माले दिले तमने पोटेंशल नी किम्मत कदाज खबर पण होए ना खबर ये तो एटलू तो खबर जे के तेनों पोटेंशल कॉपर धातू आयनों पोटेंशल सुन्य करता मोटर चे तो हाइड्रोजन विद्युद्रू जेशे हाइड्रोजन नों पोटेंशल एना करता कॉपर नों पोटेंशल भधारे होई कॉपर आयनों तो केथोड पर जिवाई इलेक्टोन आउसे, तो कॉपर आयनो धनायनो आ विद्धुद्रूपर पहुची ने, सुकर से को, तो विद्धुद्रूपर पहुची ने, तो कॉपर आयन पते ओक्सिडेशन, पते रिडक्शन पाम से इलेक्टोन मेरी ने, तो यहागर आपने कई जमा थहली मलचे, कौपर धातू, अगर पाणी नू उक्षिडेस्ट पाणी नू रिडक्षन नहीं थाई, काके धनान एचनु रिडक्षन पोटेंचल न मुल्य, कौपर आयन ना रिडक्षन पोटेंचल कलता हो चुछे, so we can collect the कौपर मेटल, कौपर सल्फेन विद्युदी जाँ बाजन करिये, पन्ठ रूणा यन सल्फेत जेचे ने, ए एनोर पर आकर सहाने पोटें, एनोर पर तमने में, एनी तो समझ आपे दीवे सल्फेत यन तमार ध्यान में देखा है, तो त्यां आगर इनकी छे, कि आ आयनो जैने पोँचे न वादो ना थी, पर ओक्सडेशन पामबाना नथी फरीको के केम नहीं पामे तो जेम नूँ ऑक्सडेशन थवा नुचे नाइटर के सल्फेट अत्यर सल्फेट आयन चे आपड़ा द्रावन मा तो ये सल्फेट आयन ना ओक्सडेशन पोटेंशल नो मुल्य पाणी करता ओची छे माटे नहीं थाई यहले कि पाणी ना ओक्षिडेशन पोटेंशल नो मुल्य सलफेट आयन करता वधर तो पाणी ओक्षिडेशन पाम से तो कही निपज आप से को विचारों कि ओक्षिडेशन को नू थाए तो कि जेनी पासे इलेक्टोन चे ते आयन थाई तो आ बे उक्षाइड आयन ओटू बंसे तो कितला मूल इलेक्टोन मुप्त कर्छे चार मूल इलेक्टोन टूक मा आहिं हागर्थी आपन्ये परपोटा रूप्मे ओटू आयू मर्षे अहिंहागर अको परद्भा तक्षि, आज ये ओटू आयो मुप्त थासे तो द दनाएन एच अने अहीं थी जे द्रावन माना सलफेटाइन आकर सैना एनोल्ड नी नजी गया छे ए सलफेटाइन जोड़ा वात्या आपने सयोजन कव्यू मलचे ह2SO4 जे एसीड छे माटे द्रावन नुँपी एच कोपर सलफेटना द्रावन नुझारे जल्य द्रावन नुझारे विद्धिदी बाजन करिये तो द्रावन नुझारे घटे छे लेज देन सेवन थाजे कारण के एनोलिक प्रक्रिया उपर पानी ना ओक्षिडेशन थी जे एनोल ना विद्धिद्रू पासे जारे जारे एच धनायन उत्पन थासे ते एच धनायन पहला रूनायन साथे सवयोजाई ने है एक एसवसोकर जेव एचिलीक ड्राव बनाऊं चे वह तो द्रावन पधाओ के टेवेश सीथिमा पीहा पीएज टेवा शेवन खती जाया पीह सेवन पन लेज porteने सेवन पिएजीशक जेवन्यजा पांट चेव और पने ने हम फत्रानायन ग्रेशन तो पहला प्रशनो मेह तमने यहाग़ कोपर सलफेट ना द्राण नु विद्धीद विभाजन सम्झावब कर द student कौपर सलफेट नू विद्धी विइपाजन सम्झावब कर दो बूंत नीस्प्रिया परी थी टिली टोप पर के जो द्रावण मा आपनी पासे द्रावण कोपर सलफेट नुद लेवानु छे अने एमा आ ग्रेफाइड ना द्रूओ लेवाना न थी पन कोपर धातुना विद्ध्यू द्रूओ लेवाना छे शक्रिय धातुना विद्ध्यूद्रू लेदा छे एनोर पन कोपर धातु छे केथोर पन कोपर धातु छे हवे एने हुँ बाहार ना परिपत्मा जोडू छे विद्यूद्ना परिपत्मा अई आगर एनोर छे आ विद्ध्यूद्रू केथोर छे आपनों द्रावण कौपर चल्फेट आएनो छे जर्या विद्ध्युत्रवा हुँ जिवो पसार कर इस विद्ध्युत्रुव मार पते तो के थोड उपर आज जग्या है एना नजीक मा द्रावण माने द्रावण कौपर आएनो छे तर्तज इलेक्ट्रोन मेरीने रिडक्शन पामीने कौपर धातु मा फेरवा से अन्यागर विद्ध्याति मित्रो देर विद्ध्याति मित्रो देर विद्ध्युत्रो डिपोजिशन ओप कौपर मेटल शक्रिये कौपर धातु नदे विध्यद्रू अगौब थमौई रिडख्शन में लिध्यद्रू तो अगाविध्युदि वजन करता हैं जया केथोर ETbas करिकी कौपर यह विध्युद्रू होतो अपने प्रक्रियत्थवा देने पच्छी जो वजन मा अपने चकाशनी करिये तो वजन मा वधारो के थोड़न वजन वदे चे काहिए कोपर धातू तो यह अपने तारन लगे के थोड़न वजन वदे चे लगे पीडों के थे टेटलीज मा अपने अपने चेकिंद्वा पर्मानने तीन वजन मा अपने चेक है। ना ना ची प्ल identifies थी होसी कोपर पर luôn ओक्राबान उक्रीशान पामे जे मोश्ची कहेत थाए डिला में KB कि अरु और टफा वत्त मुन शुंत को कि साभौत में लिधु तीयार केटलू था कि आना विधूद्रीवाजन करुपे प्ची स्वी तो गेत्थोर नू वजन जन चेम वदे चेँ, जितला मोल वदे चेँ, तो अठीशम डावंड करने शक्रिय डावतु जी agosateु अठीशम जालू जबराटे में निपज बतलए गई केथोल उपर सीव धातु जमा थाई एनोड उपर कौपर धातु ना पर्माणू ओनू ओक्षिडेशन थाई अईनी कौपर नी प्लेट खवा से चारण पाम से कौपर आइन जे बने ते द्राण मा ओगल से माटे कौपर जे एनोड से तेनू वजन घटे से केथोल पर वजन वदेशे तो आज ये में तमार साथे शक्रिय ध्रूनी में वाद करी एमा में तमार साथे जे शक्रिय ध्रूनी वाद करी ने तेमा अपने सूझ होई तामबानू वजन मा केथोल पर वजार थोई एनोड उपर थी शक्रे दुरू जे तामबानु विद्ध्य दुरू होतो, तेना वजनमा गटाणू थोई ते, विद्ध्यार्थी मित्रो, साइन्स माँ दरेक दरेक कंसेप्ट आपने उत्पादन निद्रष्टिये, कोई प्रोसेस निद्रष्टिये ने सांकलता हो ये जे, विद्ध्यार्थी मित्रो, राशाइनी कृते जरे तामबानु निश्कर्षण करिये छे, तमें तत्वनु अलगी करण ए प्रक्रण तमारा अभ्यास मा छेज, जे मल, कोपर पाईराइट जे खनित छे, ते माथी कोपर धातुने निश्कर्षण अपने, अलग-अलग तबका निश्थापन, प्रद्रावन, बेजिमरी करण, और बेजिमरी करण ना तबकामा तमने खबर धेगे, अपनने क्युप्रस सल्फाइन एक्युप्रस ओक्साइड उजे मिश्रन माले छे, यहने, सेल्फ्र रिडक्षण ओक्साइड नी प्रक्रियातित, तमने ख्यालावशे प्रवाही मिश्रमा क्युप्रस सल्फाइड साथे, क्युप्रस ओक्साइड बने छे, अईया, सल्फाइड आनू, सल्फाइड डायोक्साइड बनवानों छे, माटे एस साथे बे ओनी जरूपड छे, माटे यह बे मोल्ली दा, जयरे बेलेंज करिये, तो 6CU प्लस SO2 प्रक् स्यम् रेडोक्स इडला माटे कई ए किह आज दर्वे अग्यूप्रस सल्फाइड अक्साइड आक्टो कौप्ण ओक्साइड बने फिश्रमा कौप्ण ओक्साइड बने प्लस बने चे, पर आज सल्फाइड आयों छे ते आजे ओक्साइड आयन थे ने तो तेनी साथे सहियो जाशे अने आपने निपज मा आज सल्फाइड आयन माथी सल्फर डायोक्साइड अने आज कौपर माथी आपने मलशे कौपर धातू तो आरी ते आज सल्फाइड आयन आजे ओक्साइड छे तो ओक्सिडेशन करचे अने सल्फाइड आज द्रवे नू रिडक्शन करचे एटले आपने कहिए छे के आप्रक्रिया स्वयम रेडोक्स थी बराबर छे तो कौपर धातू आपने मलई आ कौपर धातू जे मलई तेमा जिंक, निकल, आयन, सिलिकोन, फोस्परस आवी असुद्धियो होई छे टूक मा आरी ते मलता कौपर न आपने ब्लिष्टर कौपर पन कहिए तमने कई के जे असल्फाड डायक्साइड वायू जेव मूक्तु थासे एपली सपाटी उपर दीमे दीमे परपोटा रूपे बबलिंग थे निकल तो होगाने जे देखाए छे छुटी पलती मलती धात कौपर तेनी पर काना काना जेवी एक सपाटी सर्जान काने ने ब्लिष्टर कौपर नामा भी पन इटेज सम इंपुरिटी इस 95% प्योर पर आपने विध्युत्वाहक तार्मत तामनो प्योग जोए के अन्य कोई पन विज्वाहक अत्वादो विध्युत्रसान ने चोलो इलेक्ट्रोनिक्स साधनों मा कौपर नो प्योग जो तेहां आती सुद्ध तामबानी जरूपर पर हंडरेड परसेंट प्योर जे तेवी स्टिति मा आपने तामबानी सुद्धी करन विध्युत्री वाजन नी रिते करी सक्के छे तो इलेक्ट्रो रिफाइनिंग दर म्या आजे ब्लिस्टर कौपर जेमार जेमार सुद्धी छे एवी तामबानी प्लेटों ने एनोड पर थी औने सुद्ध तामबानी प्लेट ने केथोड पर थी, आगेथोड चे ड्रावन मां डूबाडी ज्यारे आपने विद्युत प्राफा पसार करीशु त्यारे ड्रावन मां ना कोपर आयनो के थोर पर रिडक्शन पाम से आज ब्लिष्टर कोपर चे ए ए नोड चे तो ए नोड पर एना पर्मानु ओक्षिडेशन पाम चे अनो ओक्षिडेशन पामी ने द्रावण मा द्रावड था चे विद्याजी मित्र आ विद्युदी बाजनती जारे आपने आ कोपर आयनो कोपर धातु मा थी ओक्षिडेशन पामी ने बनाविये छे तो ते रिते आ प्लेट दिमें दिमें ओगलती जासे द्रावण माना प्योर कोपर आयन या रिडक्शन पाम चे शोटर का सुद्ध पर आया जारे आ असुद्धी युगत कोपर आयन बनीने जेब अगलती जासे तो विद्युदी बाजन ने आ प्रक्रियान पडिना में आ जे एनोर चे ने तेना नजीक ना द्रावण मा एनोर नी नजीक ना पाग मा आ असुद्धी ओर युगत द्रावण असे तमने एक कोपर ने अंदर आ असुद्धी ओर तो हो चे पन केटली खुबच कीमती धातु हो प्लेटिनम गोल्ड थोली घनी सिल्वर ते ओनी पन असुद्धी हो चे अन्ने ए असुद्धी युगत द्रावण मा निस्क्रिया धातु रूपे चुद्ध धातु कांके आ धातु परमा एनोड मोड पासे आपने आ घटक द्रव्यों जो किमती वस्तु हो चे ते उप्पे दास तरिके विद्ध्य धिवाजन नों मली सके छे इडले इलेक्ट्रोलिसिस नों हिया में तमने जे उप्योग करे विद्ध्यार्थी मित्रों ते उप्योग सुचे तो के असुद्धी एलिमिनियम अब धास धातु तातु नों आपने विद्ध्य धिवाजन ती सुद्धिकरण करी सके छे कौपर जाए शुद्धी करण पामे विद्ध्य दिवाजन थी तो तेमा अन्य शुद्धियों उप्रा अंधे प्लेटिने मने गोल्ड जेवी धातु नी पना शुद्धिया थी ते एनुर्ण पांक आगर आपने कलेक्टेड द्रावन ये अंदर थी तो आएक बाबत में ते के माने चे ते नीपज बदलाई चे हूं तमने अजू एक उदाहर ना पीस आजे आपने विद्ध्य दिवाजने बहुत सारी ते जोई शुद्धियों अनुसार जे प्रश्णों बनवाना चे और प्रश्णों तमने टाइटल मुकिने मां सू मारे सोधा हुँछे ए तो विद्ध्यार्थी मित्रों आज ये में तमार से चर्चा करी अहीं तमें बन्या के असुद्धी युक्त धातूनुसुद्धी करण विद्ध्युत विवाजन नी प्रोसेस ती करी शाकाई जे तो बीजे अवे एक बापत अजू एडिशन मल लेए और त्यारे याद र तो साथे कार्मनीक पदार्थो ना द्रवयोनुपन विद्ध्युत विवाजन सम्झाविस। तया हूं तमने एक सारी स्पेसिफिक चर्चा हूं करिश। और ये ने कैनीपजु मली सकते ते पन तमने सम्झाविस। ये तो बीजे अनुव पूई पूई पूए पूए लि आवरी लेवाए ये चर्चा करूए तमने बधुत्यमा जुवा मले ये शक्य छे पन खरूए के निक बाबत न पण हुए इटले तमने नीटनी अंद जे नतियाने बधु सारी रिदे कारूँ छे अन सम्झावूँ छे हूं तमने विद्ध्युत ढोल द इलेक्ट्रो प्ल कियम थाई तो आपने अगावना एपिसोड मा जे आयन से लोखन जेनुक सारण खूब जड़बती थाए चे अन्ये एक सारण एज समझ से आचे तू प्रिवेंट दे कोरोजन ओफ आयन I have discussed some remedies plastic paint लगादेव आवरंधा कि देव कि वेक्ष लगाड़ू नीरोधको नो प्योक करो अब दो आपने चर्चा करोई पन्यू यू हेव लर्न्ट दे गेल्वेनाईजेशन आप आयन लोखन नी सपाड़ उपर जींग धाटनू दोल चड़ाओ ए विद्युत विभाजन नीरीते डोल चड़ाओ तो ए वस्तु तमारे समझवानी चे विद्यार्थिमित्रो हूँ तमने शिल्वर प्लेटिंग, क्रोमियम प्लेटिंग आव उपरांथ आजे कयो तेम गेल्वेनाईजिंग प्लेटिंग अब दी वस्तु तमार साथ चर्चा मालेशे पहलां पहला आपने गोल्ड प्लेटिंग करिये विद्यार्थिमित्रो हूँ गोल्ड प्लेटिंग एटलेके तमने खावरे गोल्ड प्रेशियस मेटल बद्दाज सोन खरीदे सोनाना सुंदर आपुसनों खरीदे ए खरीदवा मात्ये नो जे भाव चे खर्चा चे न किम्मत चे ते प्रेशियस ओर्नमेंट्स ऑफ गोल्ड पंड सोख तो बुरो कराये पीडा रंग नी चमकती धातु जेन गोल्ड के वाये एवी चमक धराती अन्य मेटल भी बनावाई छे अन्य मेटल एवी एलोई एवी धातु अने मिच्र करी के जेना कारणे एनु जे जे चमक चे ने ब पण आतो लेटेश्ट आजना संचो धनु ना आजना मेटल ना मेटल अरजिनी वाद थाई पर विद्यार्ची मित्रो जुना समयमा गोल्ड करता सस्ति धातु तो के सिल्वर शब्भेद रंग नी एलुमिनियम के अन्य कोई पण धातु जेना आपने दागी ना घरी सके प पीडो रंग जेना आपने गोल्डन कलर कहें चे ए तो मात्र गोल्ड साथे जोई तो वोट वेर वी वेर डूइंग तो मूल वस्तु ये चे के अन्य धातु पर गोल्ड नु पर प्लेटिंग थातु चांदी बन मोगी चे तो किटला भदू वेल्थ पर संजे चे दना डिल अपने सामाने स्टिल ना वासन मा जमता हो ते ते वर नु सोग चे के चांदी ना वासन मा जमाँ पर गणियों करते चांदी शाची ना पन होई पर अपने सपाटी उपवर सिल्व नो डोड टड़ावलो तो देट अपरेटर्स, देट यूतेंसिल वेल्लू के लूग अज अपने सिल्वर प्लेटिंग शिखी लेए तो बिजा अन्य धातो ना प्लेटिंग मा तमने समत्तवार ने लागे तो इलेक्ट्रो प्लेटिंग ऑफ सिल्वर तो विज्द्यार्थी मित्रो तमारे साधे टेली टोप में हो तमान नजर सामेज सिल्वर नु प्लेटिंग करी तम्हारी सामेज हूं सिल्वर धातुनू ढोल केद चड़े ते हूं प्लेटिंग करिंग बटाईश। चालो जार तेयार थे जाओ तम्हे पन आजक वस्तु करी सक्षो। विद्युदिवाजन कोष्णा पात्रमा याद राखवानू छे के जे धातुनू ढोल चड़ाओ हुए तेज धातुना प्षार नू सांद्र द्रावन लेवानू विद्यार्थी मित्रों यहागर मारे तम्हे शिल्वर प्लेटिंग समझावू छे। तो पेल्लू कामसु करी सु कि जे ध्रावन लेशु ए शिल्वर नाइट्रेट नू विद्युदिवाज शिल्वर नाइट्रेट जेशे तेनू सांद्र द्रावन लेशु। बिजी बात। जेनी उपर धोल चड़ाओ छे। जे अपना जेब के ओर्नामेंट्रे दागी नो छे। मालोक मारे चमची उपर धोल चड़ाओ छे। तो जेनी उपर धोल चड़ाओ छे। ते टूल ने आमें यहां चमची उपर धोल चड़ाओ छे। तो आँ चमची नहूं के थोड़ना संपर्क मा राखी ने तेने विज्जी दुपाजी ने द्रावन मा डूबोय ते रिते गोठवा माँची। सपाटिवर प्रक्रिया था माने शे माटे। तो आँ समय विजो विज्जी दुरू जेहू लैश। यहुँँ शक्रिय सिल्वर नो विज्जू दुरू लैश। पण आग जेनी वपर मारे ढड़ुडट रड़ाव हूँशे त्येयन कोई पण हो शके। लोखंनी चमकषी कोई पण हो शके। नीकलनी पण पूँचे। всего पण हो शके। अधर देन सिल्वा। आपकले मारे जेनी वपर सिल्वानों ढड़ुड रोओ राठे द्रावन मा डूबेते गोठवानियों चे अन्ने एनोड तरी के मारे चक्रिय सिल्वर नो द्रू लेवानों चे अन्ने आप यह विध्युद्रू अन्ने हुँ विध्युत परिपत्मा जोडिश्च इद्ध्यार्थी मित्रों तमें जोई शको चे आ के थोड त एनोड तो ज आजे सिल्वर आएनो छे एज आएनो ए सिल्वर आएनो जशे क्या जशे को मने के थोड पर ज्यासे आरी आ चम्चिनी सपाटी उपर आज आ शिल्वर आयनों पोँच छे अने पोटे रूण द्रूव ये रूण भारी हाचे तो तो एननों कैथोर्ड चे माटे एनी सपाटी उपर आ शिल्वर आयनों इलेक्टोन मेडव से रिडक्शन पामिने एजी धातु रूपे आनी सपाटी उपर जमा ते ही छे टूक मा केथोर पर मुखेल लगी पस्तुनी सपाटीव पर सिल्वर धातुनो आरिते आवरन थाचे ढोल चट छे अन्ने बीजी बाजुए आपने सिल्वर नोज विद्ध्यु दुरू लिदो छे पोते सक्रिय दुरू छे तो एनोड पर आजे सिल्वर ना परमान वो छे ते यूक्षिडेशन पामें चे अनिध्रावनमा शिल्वर आयन रूपे उक्षिदेशन पामेभाद दुरू अन्ने द्रावे थाईए जिटला ग्राम धातुनो धोल आपना रह केथोर पर चार से इटला cousin kangने समान धातु इटला 10 ग्राम नोगटाडो अपने एनोड वारी च जो धोल नी रचना जे दर्शावी, तेमा में सिल्वर नो धोल के दे चले एनी चर्चा करी। याद शू राखवानुचे कि जे पदार्त नी सपाटी पर धोल चलाओचे, तेने केथोर ना संपर्क मा राखी ने द्रावन मा डूबे तेरी ते मुखवान। नमबर बन. बिजी वात के जे धातुनो ढोल चलाओचे, ते धातुनो सक्रिय विद्ध्युद्रू एनोर ने ड्रावन मा डूबे तेरी ते राखवा मा है. नमबर बे. त्रिजी वात विद्युत्विभाज्यान्या सिल्ट्च लेवान। प्रिफर करवां छे आपने पसंद करवां छे अनोल पर अविद्धी बाज्यमा रूनपारित आयन एहो ना हो जे के अनोल पर शक्रेद्रू शिल्वर नू ओक्षिडेशन अटकावी न पोतेज ओक्षिडेशन पामें एहो ना हो जे दो शूद बीज़ा सच वीच्शोड नो बीज़ां इनोल शुद नो नू पोतेशन पोते विद्धी प्राइब नोल सर्दी आखारीटिव्वर नू आव जोडेवानू नूू ृप्र शिल्वर नी प्लिट मेंना इधिया ंव अनोल पर क्रोमीयम नू ध्षिज़ेशन गव चड़ावे चड़ावो हो तो सुवी चारीशु लेटेस पाइंड के क्रोमियम धातुनों मारे ढोल चड़ाओ छे सु करीशु तो अत्यार हुतमने सीधु जबात कऊ के मारे आ केथोड छे आ केथोड उपर में लोखनी आ एक रिंग जेचे एनी सपाटी उपर मारे क्रोमियम धातुनों धोल चड़ावो चे तो अहीं गर्ड द्रावण मा हुँ डूबे ते रिते एनोड तरीके क्रोमियम प्लेट लेट लेशु तो अन्य कोई धातुनी रिंग छे लोखन के एनी सपाटी उपर मारे क्रोमियम नूप्लेटिंग करूँ तो एनोड के मारे विज्जु पड़ स्थाई क्रोमियम आयन जेचे ते थ्री प्लस छे जो सलफेट लोग तो एनोखार बने सियार टू एसो फो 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 फ्राईस जो हुँ नाइट्रेट लोग तो नाइट्रेट माइनस वन छे तो सियार एनो फ्री फ्राईस मले आमा बे पाईकिनू कोई पन द्रावण लिधा पची जया रहू अब बन्य विद्यु द्रूओने बाहार ना विद्युत ना पथ मा जोड़ू और जेव विद्युत दाखल करू तो नेचरली आ के थोड़ू पर क्रोमियम थ्री प्लस आयन रिडक्शन पाम से इलेक्ट्रोन मेलवी ने अन सियार धातु रुपे जमा थेजिए लापने प्लेटिंग थेजिए अन जेतलो धोल चार से इटला च्रोमियम परमानो एनोर पर थी ओक्शिडेशन पाम से अंध्रावन मा ध्रावेत असे तो आ रिते प्लेटिंग निवाद करी निकल प्लेटिंग करू तो निकल सल्फेड नु द्राण अन्य जेने पर ढूल चलावेत अन्य द्राण मा डूबेत रिते के थोना संपर्क में राख्वाती निकल नो पर ढूल चले विड्याथी मित्रो आपने साधी रिते विद्युद्रिभाजन निमे तमारे साथे सरुआत करी रजुआत करी और आजे अपने येके उदाहरनों अने तेना द्रुवपनी कई प्रक्रिया सम्भवित थाई चे अने चोकस कई थाई चे एपन मैं आपनी साथे चर्चामा तमने में समझा पीछे विद्यार्थी मित्रो आ विद्युदिभाजन साथे हवे पच्चिना एपिसोड मां हूँ तमने कार्बनीक द्रव्यनु पन विद्युदिभाजन करी ने आपने कार्बनीक रश्यान मां उप्योगी निपजो बनाव माटे आ विद्युत विभाजननी प्रक्रियानु पन उ अपने उप्योग मा लिदेली से नो पन अभ्यास करीशू। आजे आपने घणुबद शारू चर्चा मा लिदूशे। आप एपीशोड मा क्या MCQ रिलेटेड के वाब बने आ मुद्धाना रिलेटेड एमें आपनी साथ चर्चा मा लिदूशे। पर याद रखों नेक्ट एपीशोड मारे तमने एना माटेनी प्रक्टिस माटेना प्रश्णौ अपना आच्छें। चर्चा मा लिदूशे। तो आप मारे साथे आएपीशोड मा जोडाया खूब रास्ती तमने मारे साथे काम कर्यूं। अने तमें आप मारी अइथी दर्शाली अगत्यनी विगतों बन तमें नोंदी है सें तो आपनों आभार मानुचु अने नेक्ट एपिसोल में फरी मारी साथे जोड़ाओ तेवों हुँ तमने विननती फण करूचु तो जय गुजरात वन दे गुजरात Have a good day झाल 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 झाल